हेलो दोस्तों, मैं हूं एहसान और आप देख रहे हो हमारा youtube channel Ahsan monitor. दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपसे बात करने वाला हूं Apple Watch के बारे में। दोस्तों Apple Watch हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, पूरा टॉपिक इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। हमारे साथ बने रहिए और इसका पूरा डिटेल मैं आपको बताऊंगा, इसको कैसे यूज़ करना है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, और इतनी महंगी घड़ी में पैसा बर्बाद होता है या पैसा इन्वेस्ट होता है, क्या है इसकी पूरी सच्चाई। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बताना चाहूँगा, Apple Watch काफ़ी बार आप लोगों ने नाम सुना होगा। Apple Watch इतनी महंगी वॉच मिलती है दोस्तों, ये पचास पचास हज़ार की एक वॉच मिलती है। पचास हज़ार में वॉच लेके फ़ायदा है या नुकसान है, इसी पर बात करूंगा दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता हूं, इसका कुछ डिटेल में बात करूंगा, उसके बाद में फिर आगे का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे यूज़ करना है। तो चलिए इसका प्रोसेस आगे का देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो मेरे पास ये Apple Watch है। कुछ इस तरीके से इसमें डिस्प्ले, इसका ये जो इसका डिस्प्ले साइज़ है दोस्तों ये टू एम एम का है। यहाँ पावर बटन है दोस्तों, इसको पावर इस यहाँ से इसको पावर ऑन करना पड़ता है। ये स्क्रॉल बटन है दोस्तों, अप डाउन इससे होता है और बैक भी इसी से होता है। दोस्तों इस तरफ स्पीकर लगा हुआ है और इस तरफ माइक लगी हुई है। तो दोस्तों इसकी बेल्ट देख सकते हो, इसका बेल्ट आप कभी भी चेंज भी कर सकते हो, काफ़ी बेल्ट लगा सकते हो। इसका कैसे निकालना है ये भी मैं देख लीजिए। दोस्तों यहाँ एक बटन दी गई है, इसको आप प्रेस करके इस तरीके से इसको निकाल सकते हो। अगर दूसरा बैंड आपको लगाना है इस वॉच में तो इसको इस तरीके से निकाल कर लगा सकते हो। दोस्तों देख सकते हो कितनी छोटी सी साइज़ है इसकी और डिस्प्ले भी कितनी अच्छी लग रही है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी बैटरी की, बैटरी बैकअप कितना है, कितना टाइम ये चलता है। तो दोस्तों मैं पिछले एक साल से इसको यूज़ कर रहा हूँ। मॉर्निंग में अगर मैं हंड्रेड परसेंट चार्जिंग करके लेकर जाता हूँ अपने ऑफिस पे और शाम को आठ बजे आता हूँ, तब भी इसमें दस बीस परसेंट चार्जिंग बच जाता है। सुबह मैंने इसमें हंड्रेड परसेंट चार्जिंग किया था, अभी आप देख रहे हो इसमें चौंसठ परसेंट चार्जिंग बची हुई है। इसमें दोस्तों देख सकते हो एयरप्लेन मोड का ऑप्शन है। इसमें मोबाइल ये जो रिंग दिख रही है दोस्तों, इस पर अगर अगर आप क्लिक करते हैं तो मोबाइल में आपके रिंग ऑन होगी। देख सकते हो हमारा आईफोन रिंग कर रहा है। तो दोस्तों इसको मोबाइल से अपने कनेक्ट करना पड़ता है, ये कनेक्ट हमेशा नहीं करना पड़ता। एक बार अगर आपने कनेक्ट कर दिया तो ये लाइफ टाइम हमेशा आपके मोबाइल से कनेक्ट रहेगा। लेकिन दोस्तों इसमें फीचर ये है कि आपको हमेशा ब्लूटूथ अपना ऑन करके रखना पड़ेगा। अगर ब्लूटूथ ऑन है तभी ये कनेक्ट होगा, नहीं तो अगर मैं ब्लूटूथ इसको बंद कर दूंगा तो दोस्तों ये कनेक्ट नहीं रहेगा। तो इसमें हमेशा ब्लूटूथ आपको ऑन ही रखना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये कनेक्ट नहीं रहता है। तो ब्लूटूथ हमेशा आपको ऑन कर रखना है, ब्लूटूथ से भी ये कनेक्ट होता होकर चलता है। अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं इसकी डिस्प्ले की जो टाइम सेट कर रहा है तो दोस्तों इसको यहाँ से इस तरीके से चेंज कर सकते हो। अपना इसमें फ़ोटो भी लगा सकते हो क्लॉक में। इस तरीके से कई सारे जो ऑप्शन है इसमें दिए गए हैं वो सेट कर सकते हो। जो सबसे बेस्ट लगे वो आप लोग इसको ऐड कर सकते हो। दोस्तों सिर्फ ये आईफोन में ही कनेक्ट होता है, एंड्रॉयड यूज़र एंड्रॉयड फ़ोन में कनेक्ट नहीं होता। तो जो एंड्रॉयड यूज़र हैं उसको ये ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, इतना पैसा बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सिर्फ उनको टाइम देखना, अगर टाइम देखने के लिए वॉच लेते हैं कोई दूसरा वॉच ले लें। आईफोन लेके क्या फ़ायदा, इसमें कोई भी उनको बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो दोस्तों इसमें ये फ़ायदा, सबसे ज़्यादा फ़ायदा इससे मेरा ये है कि कोई भी कॉल या कोई भी मैसेज मेरे मोबाइल पर आता है तो इसमें नोटिफिकेशन हमेशा मुझे मिल जाती है। कोई मैसेज अगर मुझे करता है या कॉल करता है तो इसमें पूरा नोटिफिकेशन हमें मिल जाती है। सबसे अच्छा नोटिफिकेशन की ज़रूरत कब पड़ती है दोस्तों, जब मैं बाइक चलाता हूँ तब। जब मैं बाइक चलाता हूँ दोस्तों तो उसमें जब फ़ोन आता है, जो मैसेज आता है तो मैं इस तरीके से करता हूँ तो ये तुरंत ऑटोमेटिक ऑन हो जाते हैं। दोस्तों इसकी चार्जिंग की अगर बात करें तो दोस्तों इसमें वायरलेस चार्जिंग है। इस तरीके से यहाँ से इसको चार्ज करना पड़ता है। ये जो इसमें देख रहे हो ये ये यहाँ से इसको चार्ज करना पड़ता है। ये इसका ये जो चार्जर है दोस्तों आप लोग देख सकते हो। कई लोगों ने इसके बारे में मुझे बहुत बार पूछा है कि इसमें चार्जिंग कैसे होता है। कहीं भी प्लग आपको नहीं मिलेगा, ये वायरलेस चार्जिंग से चार्ज होता है। इसको चार्ज कैसे करना है दोस्तों, प्लग इन कर लेना है, उसके बाद में इसको अपने वॉच को कुछ इस तरीके से रख लेना है। इसमें मैग्नेट होता है दोस्तों, ऑटोमेटिक ये कनेक्ट हो जाता है, आपके Apple Watch में चार्जिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा तरीका है इसमें चार्जिंग करने का, वायरलेस चार्जिंग है, इससे आप चार्जिंग कर सकते हो। चार्जर भी काफ़ी टाइम इसमें चलती है दोस्तों। अगर इसको बात करें दोस्तों यहाँ से मोबाइल से कंट्रोल करने की, तो दोस्तों आईफोन में एक एप्लीकेशन होता है Apple Watch के नाम से, कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो। फेस की बात करें दोस्तों तो बहुत सारे क्लॉक इसमें ऑलरेडी दिए हुए होते हैं। तो यहाँ से कोई भी अगर आपको पसंद आता है तो उसको अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो वो ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। जैसे मुझे ये लार्ज साइज़ वाला मुझे अच्छा लग रहा है तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, उसके बाद मैं ऐड पर क्लिक कर दूँगा तो आप लोग देख सकते हो मेरे वॉच में ये ऐड हो जाएगा। स्क्रॉल कर लेना है इस तरीके से, देख सकते हो दो बजकर इक्कीस मिनट आ गया। जो मैंने किया था दोस्तों ये वाला वो इस वॉच में आ गया। अगर मुझे मेरा फ़ोटो वाला करना है तो दोस्तों देख सकते हो ये मेरे फ़ोटो की इमेज है मोबाइल में, इस पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा, सेट एज वॉच फेस। तो दोस्तों देख सकते हो वॉच में ये ऑटोमेटिक ऐड हो गया है। दोस्तों इसकी बेल्ट में लगाकर अपने हाथ में पहनकर दिखाता हूँ किस तरीके से ये लगता है। तो इसको इस तरीके से आपको लगाना है।
दोस्तों देख सकते हो इस तरीके से बेल्ट लगाना है, बेल्ट आप कभी भी चेंज कर सकते हो। सबसे अच्छी बात दोस्तों इसमें ये होती है, एक सेकंड में पहन के दिखा देता हूँ दोस्तों, इस तरीके से होती है। अगर इस तरफ अगर आप वॉच करेंगे दूर की तरफ, चेहरे की तरफ अगर आप वॉच नहीं होगा तो दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले की लाइट वो ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। इस तरीके से मैं यहाँ करके रखा हूँ तो लाइट बंद हो गई, अभी भी लाइट बंद है। अगर मैं चेहरे की तरफ करता हूँ तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक इसका लाइट ऑन हो जाता है, मतलब ये ऑटोमेटिक सेंसर से बना हुआ है। जैसे ही चेहरे की तरफ करेंगे दोस्तों ये टाइम ऑटोमेटिक शो करेगा। अगर इस तरफ कर लेंगे तो इसका जो डिस्प्ले की लाइट है दोस्तों वो बंद हो जाएगी। तो सबसे बेस्ट फीचर यही है दोस्तों, अगर चेहरे की तरफ करते हैं, डे हो या नाइट हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाती है। जैसे चेहरे की तरफ करेंगे ये ऑन हो जाएगा। दोस्तों अगर इसकी प्राइस की बात करें तो इस समय बिग बिलियन डे ऑफर में सीरीज़ थ्री पंद्रह हज़ार रुपये में मिल रहा है, काफ़ी सस्ता है। इसको मैंने एक साल पहले लिया था, काफ़ी महंगा था, लेकिन ये मेरा दोस्तों ओल्ड है, सीरीज़ वन है मेरा, तो सीरीज़ थ्री अब पंद्रह हज़ार रुपये में मिल रहा है। दोस्तों इसको सीरी से भी कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ से अगर आप कॉल करते हो तो दोस्तों यहाँ से कॉल भी कर सकते हो, आपके मोबाइल से कॉल लगेगा। किसी को अगर कॉल आता है तो यहीं से रिसीव भी कर सकते हो। अगर कोई मैसेज आता है इसमें तो यहीं से आप उसको आप रिप्लाई कर सकते हो। इसमें दोस्तों सबसे अच्छा बेस्ट जो फीचर मुझे लगा हेट रेट करने वाला, ये बहुत ही कमाल का फीचर मुझे लगा। इसमें हेट रेट बहुत ही आसानी तरीके से बता देता है, आप लोग देख सकते हो। दोस्तों ये देख सकते हो हेट रेट कर रहा है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मेरा बताया है, लेकिन इतना होना नहीं चाहिए, कभी-कभी ऐसे इस तरीके से बता देता है, तो इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये काफ़ी अच्छा फीचर है। अगर दोस्तों इसमें अगर आप म्यूज़िक की बात करें, अगर आप यहाँ से म्यूज़िक प्ले करते हैं तो आपके मोबाइल में म्यूज़िक ऑन होगा, ऐसा नहीं है कि मतलब इसमें ऑन होगा, लेकिन वॉच से दोस्तों अपना एयरपोर्ट जो होता है वो कनेक्ट करके बात कर सकते हो या म्यूज़िक सुन सकते हो। लेकिन अगर यहाँ से म्यूज़िक अगर आप प्ले करते हैं तो आपके मोबाइल में म्यूज़िक का जो साउंड होगा वो वहाँ से चालू होगा, इस इसमें नहीं चालू होगा। जैसे ऑन माई आईफोन में करूँगा, सॉन्ग पर जाऊँगा, कोई भी एक सॉन्ग बजाऊँगा तो दोस्तों मेरे मोबाइल में ये बजना शुरू हो जाएगा। देख सकते हो दोस्तों सॉन्ग शुरू हो गया है। यहाँ से वॉइस कंट्रोल भी कर सकते हो, वॉइस कम करना है या ज़्यादा करना है, स्क्रॉल करके इस तरीके से देख सकते हो वॉइस कम ज़्यादा हो रही है इसकी। यहीं से इसको बंद भी कर सकते हो। अगर दोस्तों इसमें सीरी की बात करें तो सीरी इसमें भी अवेलेबल होता है। अगर इसको प्रेस करके रखेंगे तो सीरी ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। देख सकते हो सीरी ऑटोमेटिक ऑन हो गई। मोबाइल से भी इसी तरीके से कनेक्ट होकर ये चलती है, सीरी पे कोई दिक्कत नहीं होती है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा वॉच है ये, लेकिन जो आईफोन यूज़र हैं वो सिर्फ उन्हीं के लिए है, एंड्रॉयड यूज़र के लिए नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना मैंने जो बताया आपको, ये बेसिक सा वीडियो था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों के समझ में आ गया होगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।